नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आपको अपने मंजिल से जो वंचित कर रहा था वह दोस्तों अब आपको मिलने वाला है और अब आपको वह रास्ता मिलने वाला है कि जिसको पाने के बाद आप अपने जीवन में बहुत सुकून महसूस करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि आप सभी को अपने जीवन में एक नई दिशा मिलेगी। याद रखिएगा कि यदि आपके जीवन में कांटे हैं तो फूल भी खिलेंगे। जो चीज़ आपको आज नहीं मिली है वह कल ज़रूर मिलेगी। दोस्तों, बस आपको ज़रूरत है ईश्वर पर भरोसा रखने की। जब आप ईश्वर पर भरोसा रखते हैं तो अपना कार्य आप स्वयं नहीं बल्कि ईश्वर आपका कार्य आपके हाथों से करवा रहे होते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें आपके जीवन में जो ये बड़ी समस्याएं हैं इनका निवारण अब आपको मिलने वाला है। लेकिन आपको आज हमारे द्वारा बताई गई कुछ खास बातों का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है, तभी आप अपने जीवन में एक सफल व्यक्ति बन सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें बताऊंगी जो इन तीन दिनों में आप लोगों के जीवन को पूरी तरह से बदल कर रख सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ ही साथ श्री कृष्ण के कुछ परम ज्ञान के बारे में भी बात करेंगे जो व्यक्तिगत जीवन में बहुत सफल होने वाला है। दोस्तों, बता दें कि व्यक्ति को अंधकार की ओर ले जाती है व्यक्ति की ये कुछ आदतें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि क्रोध इंसान का सबसे बड़ा शत्रु है। ये दोस्तों व्यक्ति की सोचने में और समझने की ताकत में बहुत अंतर ला देता है और छोटी से छोटी समस्या को भी बहुत बड़ा बना देता है और यही उसके समस्या का कारण बनता है। याद रखें कि ज़्यादा बोलने वाले व्यक्ति से आप लोगों को दूर रहने की आवश्यकता है। जो लोग दोस्तों ज़रूरत से अधिक बोलते हैं वे छोटी-छोटी समस्याओं को भी पहाड़ बना देते हैं। दोस्तों, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा अपने बारे में ही सोचते हैं और हमेशा अपने बारे में सोचना अच्छे इंसान की निशानी नहीं होती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे गुण जो व्यक्ति को बहुत भली भांति जानना चाहिए। एक बात और सुन लीजिए कि मित्रों को अपने साथ में भला रिश्ता इस संसार में सबसे अनमोल माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, जो लोग दोस्ती में धोखेबाजी करते हैं उनके लिए नरक के दरवाजे अपने आप ही खुल जाते हैं। तो दोस्तों, ये छोटा सा ज्ञान यदि कृष्ण जी का आपको पसंद आया हो और आप यदि कुछ इससे बेहतर सीख पाए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से जय श्री कृष्ण राधे राधे अवश्य लिखिएगा। और आप ये भी लिख सकती हैं, हे माता रानी हमारे कष्टों को दूर करें, आपका हमारे घर में स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए अब जान लेते हैं आपके इन तीन दिनों के राशि के महाराशि फल के बारे में, जिसमें हम जानेंगे आपका व्यापारिक जीवन, करियर क्षेत्र किस प्रकार के नए और बड़े बदलाव होने वाले हैं। तो दोस्तों, आप इसे शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखिएगा।
दोस्तों, आपको बता दें कि दोस्तों के साथ में ज़्यादा घूमने फिरने में समय व्यर्थ आप ना करें। इसके साथ ही साथ दोस्तों, आप सभी को ये भी बता दें कि आप बेहतरीन तरीके से आप अपने कामों को अंजाम देने में भी काफ़ी हद तक सफल रह सकते हैं। अपनी छिपी हुई प्रतिभा को समझिए और उनको सही दिशा में लगाइएगा। दोस्तों, भाइयों के साथ में किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर सकारात्मक विचार विमर्श हो सकता है। इसके साथ ही साथ दोस्तों, आप सभी को बता दें, शेयर, सट्टा आदि में किसी भी प्रकार का आप यदि निवेश कर रहे हैं तो उससे सावधान रहें तथा किसी अनजान व्यक्ति से भी वाद विवाद में भी ना पड़ें। दोस्तों, घर में मेहमानों के आगमन से कुछ महत्वपूर्ण कार्य भी आपके रुक सकते हैं, इसलिए दोस्तों आप अपने काम के प्रति थोड़ा सजग रहिएगा। इसके साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि आज का जो समय रहने वाला है वह समय पूरा आपके पक्ष में रहेगा। दोस्तों, वर्तमान में की गई मेहनत का पूरा फल आपको भविष्य में मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको अपने अंदर अद्भुत आत्मविश्वास और आत्मबल भी महसूस होगा। दोस्तों, शांति की चाह में किसी धार्मिक स्थल पे भी समय व्यतीत होगा, परंतु दोस्तों किसी भी व्यक्ति के साथ में बातचीत करते समय आपको सावधानी बरतनी होगी। कोई नकारात्मक बात दोस्तों आपसी संबंधों को खराब कर सकती है। दोस्तों, आलस्य की वजह से काम को कुछ टालने की प्रवृत्ति रहने वाली है। विद्यार्थी वर्ग अपने पढ़ाई के प्रति ज़्यादा एकाग्रचित रहने वाले हैं, परंतु दोस्तों आपको बता दें कि आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना होगा कि आज का दिन आपके लिए लाभकारी नहीं है। दोस्तों, आपको अपने सदस्यों पर ध्यान केंद्रित करना होगा। भाग दौड़ की परीक्षा दोस्तों बढ़ सकती है। आपकी थकान को दोस्तों चीज़ें दूर कर सकती हैं। कभी-कभी लोगों के साथ में आपका अच्छा समय व्यतीत होगा। इससे आप लोगों को काफ़ी बेहतर कुछ सीखने को मिल सकता है। आप अपने मन में दोस्तों यदि किसी भी प्रकार की दुविधा पाल रहे हैं तो उसका समाधान मिलने वाला है। संतान द्वारा कोई शुभ समाचार मिलने से घर में प्रसन्नता का माहौल रहेगा। दोस्तों, धन प्राप्ति की दिशा में भी किए गए आज आपके सारे कार्य आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक सफल होने वाले हैं व सफलता भी आपको मिलेगी। धन प्राप्ति के आज काफ़ी प्रबल योग बन रहे हैं। किसी न किसी माध्यम से आपको आज धन की प्राप्ति होनी ही है, क्योंकि धन लाभ के आज काफ़ी हद तक योग हैं। समय का भरपूर लाभ उठाएं, समय को हाथ से बिल्कुल भी ना जाने दें। दोस्तों, इसके साथ ही साथ बात करें आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, तो दोस्तों आपको बता दें कि पारिवारिक सदस्यों के साथ में मनोरंजन तथा शॉपिंग में भी आप समय व्यतीत कर सकते हैं। दोस्तों, इससे आपसी संबंधों में और अधिक मधुरता बनी रहेगी। इसके साथ ही साथ पति पत्नी में भी आपसी सामंजस्य का भाव विद्यमान रहने वाला है। पारिवारिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना ये आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। इसके साथ ही साथ रिश्तेदारों से संबंधित कोई शुभ सूचना मिलने से भी घर में उत्साह भरा माहौल रहने वाला है। प्रेम संबंधों में भी दोस्तों और अधिक नज़दीकियां आने वाली हैं।
दोस्तों, इसके साथ ही साथ बता दें, वैवाहिक संबंध मधुर रहेंगे, परंतु मित्रों से अधिक मेल झोल रखना आपसी संबंधों में थोड़ी परेशानी का केंद्र बन सकता है, जिससे दोस्तों आप लोगों के जीवन में कुछ नए और बड़े बदलाव बदलाव आपका इंतज़ार कर रहे हैं। इसलिए दोस्तों आप इसको अग्रसर अवश्य करें। अपने कार्य पर बेहद ही ध्यान देने की आप लोगों के लिए आवश्यकता रहने वाली है। दोस्तों आपको ये भी बता दूं कि प्रेम संबंधों के लिए, प्रेम जीवन के लिए आज भले ही आपको समय लाभ प्रयात रहने वाला है। बहुत अच्छा समय है आप लोगों का प्रेम जीवन के लिए, भरपूर लाभ उठाइए। और इसके साथ ही साथ दोस्तों हम अगर बात करें कि आपका व्यावसायिक करियर कैसा रहेगा, दोस्तों आपको बता दें कि आप लोगों को अपने कार्य क्षेत्र में अपने धन लाभ प्राप्ति होते हुए देखेंगे। दोस्तों कार्य क्षेत्र में भी धन लाभ से प्राप्ति से किए गए आप लोगों को नए अनुमान काफ़ी हद तक विकसित हो सकते हैं। दोस्तों रुके हुए कार्य भी आपके निपट सकते हैं। कोई नया कार्य भी शुरू करने से पहले आपको घर के अनुभवी व्यक्तियों की सलाह आप अवश्य लीजिएगा। ये आप लोगों के लिए काफ़ी हितकारी रहेगा, लाभकारी रहने वाला है। इसके साथ ही साथ आपको बता दें, प्रॉपर्टी संबंधित कार्यों में भी काफ़ी हद तक सफलता मिलेगी तथा व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं भी बन सकती हैं और वे योजनाएं सफल भी होंगी। दोस्तों इसके साथ ही साथ नौकरी करने वालों को नौकरी करने वालों को लक्ष्य प्राप्ति करने से काफ़ी हद तक राहत मिलेगी। नौकरी की दृष्टि से भी आज का समय आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहने वाला है। दोस्तों संतान पक्ष की तरफ से भी आप लोगों को नई उपलब्धियां मिल सकती है। आपके मान सम्मान प्रतिष्ठा में भी काफ़ी हद तक बढ़ोतरी होगी। दोस्तों इसके साथ ही साथ आपको बताएं, स्टील से जुड़े हुए जितने भी व्यापारी हैं उन लोगों के लिए दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आज का दिन पारिवारिक और आर्थिक दोनों दृष्टियों से शुभ फलदायक रहेगा। विशेष कार्य करने के लिए भी घर में वरिष्ठ सदस्यों की सहायता अवश्य लें। दोस्तों आपकी पुरानी योजनाएं आज सफल हो सकती हैं। यदि कोई कार्य करने के बारे में आप सोच रहे हैं तो वो भी आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। दूसरे के मामले में ज़रूरत से ज़्यादा टांग ना अड़ाएं, नहीं तो झगड़े की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। दोस्तों अपने स्वास्थ्य को लेकर के भी थोड़ा सचेत रहिए, नहीं तो दोस्तों आप लोगों के स्वास्थ्य बिगड़ने के कारण कुछ खर्चा हो सकता है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।